एप्पल ने iPhone 13 के बारे में जो भी कहा ये तो हम सबको पता चल गया, लेकिन ऐसे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन थी जो एप्पल इवेंट में नहीं कवर की गई थी। तो आइए इस वीडियो में इन्हीं सब पॉइंट्स का खुलासा करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. अब इस वीडियो में हर एक टर्म को मैं समझाऊंगा नहीं, that is cinematic mode क्या है, प्रोरेस क्या है, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरी जो ऑडियंस है वेल इन्फॉर्म्ड है, इसलिए सीधा चलते हैं मुद्दे पे। अब मुझे ये बताओ कि आप प्रो मॉडल्स क्यों खरीदते हो? आप इसलिए खरीदते हो कि आपको ज्यादा फीचर्स मिले कंपेयर टू बेस मॉडल, लेकिन उन गिने चुने एडिशनल फीचर्स में से एक फीचर और कम हो जाए तो क्या? अब iPhone 13 के जो प्रो मॉडल्स है उनमें आपको मिलता है प्रोरेस का फीचर, लेकिन यूजुअली आप जब वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो तो आप प्रेफर करते हो कि फोर के में रिकॉर्डिंग करो, ना कि टेन एटी पी। लेकिन अगर आपने प्रो मॉडल्स खरीदे and that is one twenty eight GB का आपने कोई भी प्रो मॉडल खरीदा है तो आपका जो प्रो रेस है वो फोर के में चलेगा ही नहीं। प्रो रेस का जो फीचर है वो आपका टेन एटी पी में चलेगा। अब मैं समझ सकता हूं कि एप्पल ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि प्रो रेस में आप जब भी कोई रिकॉर्डिंग करते हो तो ज्यादा स्टोरेज यूज होता है, एंड अगर आपने वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज का फोन लेके रखा होगा एंड अगर आप प्रो रेस में वीडियो रिकॉर्डिंग करोगे तो जल्दी फुल हो जाएगा। एंड यही चीज माइंड में रख के एप्पल ने यह डिसाइड किया कि अगर आपने वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज वाला फोन खरीदा तो आपका जो प्रो रेस है वो टेन एटी पी में रिकॉर्डिंग होगा। इसलिए अगर आपको प्रो रेस रिकॉर्डिंग करना है फोर के में तो फिर आपको थोड़ा और पैसा देना पड़ेगा एंड आपको वन ट्वेंटी एट की जगह पे टू फिफ्टी सिक्स जीबी का स्टोरेज लेना पड़ेगा। तो कहने का मतलब अगर आपको एक भी फीचर में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो आपको बेस मॉडल के जगह पे आपको प्रो मॉडल्स लेने पड़ेंगे एंड प्रो मॉडल्स में भी आपको वन ट्वेंटी एट जीबी के बजाय आपको लेना पड़ेगा टू फिफ्टी सिक्स जीबी। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ज्यादातर लोग वीडियो रिकॉर्डिंग प्रेफर करते हैं फोर के में, ना कि टेन एटी पी में। लेकिन अगर cinematic mode की बात करें तो वो आप सिर्फ टेन एटी पी में ही कर सकते हो, आप फोर के में नहीं कर सकते हो, फिर आपने कोई भी मॉडल खरीदा होगा तो। तो जी हाँ, इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि cinematic mode का जो फीचर है बहुत ही अच्छा फीचर दिया है, लेकिन अगर आपको cinematic mode यूज करना है तो आप फोर के के साथ उसको नहीं यूज कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं ए फिफ्टीन चिप के बारे में। तो एप्पल इवेंट में एप्पल ने इसको कंपेयर किया लीडिंग कंपटीशन के साथ, लेकिन लीडिंग कंपटीशन मतलब कौन, क्या बेंचमार्क था, कौन से सर्कमस्टांसेस में इसको कंपेयर किया? तो ये जो स्टेटमेंट है वो थोड़ा सा वेग है, हमको एग्जैक्टली पता है नहीं कितना अच्छा परफॉर्मेंस है एंड स्पेशली इस पर्टिकुलर परफॉर्मेंस को iPhone 12 के साथ कंपेयर नहीं किया गया था। तो इसका मतलब क्या ये निकाला जा सकता है कि iPhone 12 के कंपैरिजन में iPhone 13 का परफॉर्मेंस इतना मेजर जंप ना हो, तो कितना इंप्रूवमेंट मिलता है आपको iPhone 12 के कंपैरिजन में, ये तो सिर्फ टाइम ही बताएगा। अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो मैंने अपने प्रीवियस वाले वीडियो में ऑलरेडी कवर की है, that is RAM. तो रैम के बारे में एप्पल इवेंट में कुछ भी नहीं बताया गया, लेकिन एक गीकबेंच स्कोर जो लीक हुआ बाय मैक रूमर्स, उसके हिसाब से प्रो मॉडल्स में आपको सिक्स जीबी रैम मिलता है एंड जो base models that is iPhone 13 and 13 mini उनमें आपको फोर जीबी रैम मिलता है। तो कहने का मतलब रैम के डिपार्टमेंट में कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है। प्रीवियस मॉडल में आपको जो रैम मिलती है वही रैम आपको इन मॉडल्स में भी मिलती है। लेकिन हाँ, ये फर्क हो सकता है कि ए फिफ्टीन चिप की वजह से आपको बेटर रैम मैनेजमेंट मिल जाए इस बार। अब नेक्स्ट एप्पल इवेंट में हमको बताया गया था कि 20% स्मॉलर नॉच मिलती है, तो ये बहुत ही बढ़िया इंप्रूवमेंट है, एक्सेप्टेबल है। लेकिन अगर आप पुराने वाले आईफोन्स देखोगे तो वहां पे आपको बैटरी के साथ बैटरी परसेंटेज भी देखने को मिलती थी एंड जब से नॉच आ गया है उसके बाद बैटरी परसेंटेज हमको नहीं दिखती है वहां पे राइट साइड पे। तो अगर नॉच छोटी की गई है तो उसका फुल बेनिफिट उठाने के लिए राइट साइड पे जो आपको ज्यादा स्पेस मिलती है वहां पे बैटरी परसेंटेज अगर ऐड हो जाए तो ज्यादा ऑप्टिमल इस छोटे नॉच को आप यूटिलाइज कर सकते हो। ऑफकोर्स वीडियोस देखते वक्त आपको ज्यादा एरिया देखने को मिलेगा, लेकिन जब आप नॉर्मली अपने फोन को यूज कर रहे हो तब वो जो एक्स्ट्रा स्पेस आपको मिलती है वो यूटिलाइज हो जानी चाहिए by showing the battery percentage. तो अगर एप्पल ये वाला वीडियो देख रहा है तो मेरा सजेशन यही होगा कि नॉच छोटा किया बहुत ही बढ़िया किया, लेकिन बैटरी परसेंटेज अगर आप ऐड कर दोगे तो और भी बेटर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं टेलीफोटो लेंस के बारे में जो आपको iPhone 13 Pro and 13 Pro Max में मिलता है। तो iPhone 12 Pro में आपको मिलता था two X telephoto with aperture of F two. iPhone 12 Pro Max की बात करें तो उसमें आपको मिलता था two point five X telephoto with F two point two. लेकिन iPhone 13 के प्रो मॉडल्स की बात करें तो उसमें आपको ऑफकोर्स थ्री एक्स टेलीफोटो तो मिलता है, लेकिन एपर्चर अगर आप देखोगे तो वो अब हो चुका है एफ टू पॉइंट एट, जिसका मतलब ये है कि 21% कम लाइट एंटर हो पाएगी टेलीफोटो लेंस में कंपेयर टू इसके प्रीवियस वाले मॉडल्स। लेकिन at the same time iPhone 13 के जो प्रो मॉडल्स है उसमें आपको नाइट मोड का ऑप्शन मिल जाता है एंड वो इसीलिए मिल जाता है क्योंकि उसका जो एपर्चर है वो 2.8 है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ई सिम के बारे में। तो पिछले जो भी iPhone थे उनमें आप एक फिजिकल सिम एंड एक ई सिम डाल सकते थे, लेकिन अब iPhone 13 में अगर आप चाहो तो दो ई सिम्स भी डाल सकते हो। तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप एक फिजिकल सिम एंड एक ई सिम डालो या फिर आप दो ई सिम्स डालो। लेकिन अगर आप तीनों सिम एक साथ यूज करना चाहते हो तो वो पॉसिबल नहीं है। At one given point of time आप सिर्फ दो ही सिम्स यूज कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट है क्योंकि ई सिम ज्यादा सिक्योर है। अगर आपका फोन स्पेशली जब खो जाता है एंड अगर उसमें ई सिम होगा तो वो iPhone ढूंढने में थोड़ा आपको आसानी हो जाएगी। एंड अगर आपको और ज्यादा डिटेल्स जानने के जब आपका फोन खो जाए तो आपको क्या करना है तो मेरा पुराना वाला वीडियो देख सकते हो, उसकी लिंक आपको यहाँ पे कार्ड में मिल जाएगी। अब जब भी आप कोई भी iPhone खरीदते हो तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पसंद आती है उसको अनबॉक्स करने में वो है उसकी प्लास्टिक रैपिंग। लेकिन इस बार एनवायरनमेंट को ध्यान में रख के एप्पल ने इस प्लास्टिक को हटा दिया है। That is अब आप जब बॉक्स खोलोगे तो उसके ऊपर कोई भी प्लास्टिक रैपिंग आपको नहीं मिलेगी। अब ये हटा तो दिया है, लेकिन उस बॉक्स को कैसे वो सिक्योरली क्लोज करेगा वो हमको एग्जैक्टली आज के तारीख में पता नहीं है। लेकिन एनवायरनमेंट को माइंड में रख के ये वाला इंप्रूवमेंट एक welcome improvement है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में। तो एप्पल इवेंट में एप्पल ने हमको ये कहा कि 1.5 आवर्स से लेके 2.5 आवर्स तक एडिशनल बैटरी मिलती है आपको कंपेयर टू प्रीवियस मॉडल। लेकिन अगर एप्पल की वेबसाइट पे आप देखोगे तो वहां पे आपको पता चलेगा कि अगर iPhone 13 मिनी की बात करें तो उसमें आपको वीडियो स्ट्रीमिंग 3 आवर्स तक ज्यादा मिलती है compare to iPhone 12 mini and audio streaming आपको मिलती है 5 आवर्स ज्यादा। एंड iPhone 13 की बात करें तो वो आपको 4 आवर्स ज्यादा वीडियो स्ट्रीमिंग देता है, जबकि ऑडियो स्ट्रीमिंग आपको 10 आवर्स तक ज्यादा मिलता है। तो कहने का मतलब एप्पल ने ऑफकोर्स हमको 1.5 आवर्स एंड 2.5 आवर्स एडिशनल बोला, लेकिन एक्चुअल जो आपको आउटपुट मिलता है वो कहीं ज्यादा बेटर मिलता है। सिमिलरली बात करते हैं प्रो मॉडल्स की, तो iPhone 13 Pro में आपको मिलता है 9 hours additional video streaming compare to iPhone 12 Pro and audio streaming आपको मिलती है 10 आवर्स तक ज्यादा। एंड लास्टली iPhone 13 pro max की बात करें तो उसमें आपको वीडियो स्ट्रीमिंग 13 आवर्स ज्यादा मिलती है एंड ऑडियो स्ट्रीमिंग आपको 15 आवर्स एडिशनल मिल जाता है compare to iPhone 12 pro max. तो मेरे हिसाब से मेजर जंप है, बैटरी काफी अच्छी आपको मिल सकती है iPhone 13 सीरीज में। अब बैटरी के बारे में आपको एक और एडिशनल information देता हूं, that is according to a product information sheet जो एप्पल के बिहाफ में पोस्ट की गई थी यूएस केमिकल ट्रांसपोर्टेशन सेंटर को, उसके हिसाब से iPhone 13 मिनी का जो मॉडल है उसमें आपको 2500 mAh मिलता है, दैट इज लास्ट ईयर के कंपैरिजन में ज्यादा है। iPhone 13 की बात करें तो वहां पे आपको मिलता है 3265 जो अगेन iPhone 12 से ज्यादा है। 13 Pro की बात करें वहां पे आपको मिलता है 3150 एंड 13 pro max की बात करें तो वो आपको 4400 mAh मिल जाता है, जो लास्ट ईयर के 3687 के कंपैरिजन में काफी बड़ा जंप है। तो कहने का मतलब एप्पल इवेंट में हमको जो बैटरी इंक्रीज बताया गया था उससे कहीं ज्यादा बेटर आपको बैटरी मिल सकती है iPhone 13 सीरीज में। नेक्स्ट बात कर ले, जो कैमरा बम्प आपको मिलता था iPhone 12 में उससे कहीं ज्यादा बड़ा आपको बम्प मिलता है इस बार iPhone 13 में। इसलिए अगर आप टेबल पे इसको आप जब रखोगे तो आपका फोन ज्यादा रॉक होगा अगर आपने उस पर कवर नहीं चढ़ाया होगा तो। अब iPhone 13 के जो मॉडल्स है वो है splash resistant, water resistant and dust resistant and इनको जो रेटिंग दिया गया है वो है IP68। लेकिन अगर आप ध्यान से टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ोगे एप्पल की वेबसाइट पे तो वहां पे क्लियरली लिखा हुआ है कि splash, water and dust resistant जो है वो एक परमानेंट कंडीशन नहीं है। तो कहने का मतलब आपका फोन आप जैसे जैसे यूज करते जाओगे, जैसे जैसे उस फोन में वेयर एंड टेयर होगा, वैसे वैसे वो रेजिस्टेंस कम होता जाएगा। एंड अबव ऑल आप याद रखना कि लिक्विड डैमेज वारंटी में कवर्ड नहीं होता है। एंड इसका एक और रीजन ये भी है कि अगर पानी गया आपके iPhone में तो एप्पल को ये पता नहीं है कौन सा पानी है, क्या वो सॉल्टी वाटर है, क्या वो स्विमिंग पूल का वाटर है, क्या वो मिनरल वाटर है। तो सिंस एप्पल को एग्जैक्टली वो सर्कमस्टांसेस पता नहीं है, इसलिए उसने लिक्विड डैमेज को वारंटी के बाहर रखा हुआ है। तो जो लोग मेरे को कमेंट करके ये पूछ रहे थे कि मेरा iPhone वाटर रेजिस्टेंट है तो क्या इसको मैं पानी में यूज कर सकता हूं, तो बिल्कुल नहीं यूज कर सकते हो। एप्पल ने अपने टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा हुआ है कि वारंटी में इंक्लूडेड तो नहीं है and at the same time slowly gradual इसका रेजिस्टेंस भी कम होता जाएगा। अब इन सब पॉइंट से मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं कि iPhone 13 के मॉडल्स अच्छे नहीं है, मैं सिर्फ इतना ही कह रहा हूं कि अगर आप iPhone 13 लेने का सोच रहे हो तो आपको इन सब पॉइंट्स का पता होना चाहिए। बाकी देखते हैं एक बार iPhone हाथ में आता है उसके बाद और कौन से खुलासे होते हैं वो तो टाइम ही बताएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर इस वीडियो में आपको थोड़ा भी क्वालिटी इन्फॉर्मेशन मिला है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। एंड अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो या फिर अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें, क्योंकि इस चैनल पर हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते रहते हैं। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।